Good morning six class student Adarsh senior secondary school Khai shergarh की ऑनलाइन क्लास में आपका मोस्ट वेलकम है। आज हम पढ़ रहे हैं सामाजिक अध्ययन लेसन नंबर फर्स्ट, कब कौन कहाँ और कैसे, यानी कब कहाँ और कैसे, ये लेसन पढ़ रहे थे। इसका हमने पेज नंबर 63 तक पढ़ दिया था, थोड़ा सा रहता था। आज हम ये लेसन पढ़ेंगे और इसके क्वेश्चन छोटे बड़े हैं, छोटे क्वेश्चन करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन आपको पीडीएफ भेज देंगे और बाकी सारे छोटे क्वेश्चन करेंगे। तो आओ हम पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इसको शेयर और लाइक ज़रूर करें। और आज हम थोड़ा सा ये लेसन रहता पढ़ने वाला हमारा, ये पढ़ते हैं। एक अतीत या अनेक। आज हम क्या हैं, अतीत का उत्पादक हैं, यह हम समय भी समझना चाहेंगे। हमें इसकी जड़ों या नींव तक जाना पड़ेगा। यदि हम किसी देश या राष्ट्र के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें इसकी पूर्व इतिहास को जानना होगा और हमारे विश्वासों व परंपराओं से अधिकतर अतीत में गहरी जड़ें समाये हैं। यदि आज के भारत को समझना चाहते हैं तो हमें इसके अतीत के इतिहास का अध्ययन करना पड़ेगा। इस तथ्य का, यानी इस तथ्य को नकारा नहीं जा सकता कि हम अनेक चीज़ें अतीत से ही विरासत में लाए हैं। अनेक मानव जातीय समूह जैसे आर्यों, पूर्व इंडो आर्य, यूनानी, तुर्की, होनस आदि ने वर्तमान भारतीय जीवन को बनाने में सम्मिलित हुए हैं। आगे आता है तिथियों से क्या तात्पर्य है, जो तिथियां होती थी। इतिहास मनुष्य के वर्तमान व भविष्य की संपूर्ण कहानी की व्याख्या करता है। इस लंबे समय को कैसे मापें, यह एक समस्या है, लेकिन इतिहासकारों ने इसे पूर्व, ईसा पूर्व व ईस्वी सन के विचार से अवगत कराकर इस समस्या को हल कर दिया है। अक्षर बी सी ख्रीष्ट पूर्व के लिए आता है, यानी ईसा पूर्व के लिए आता है, वह ए डी ईस्वी सन के लिए आता है। यीशु का जन्म केंद्र बिंदु है जहाँ से हम तिथि गिनते हैं। यदि कोई घटना यीशु के जन्म से सौ वर्ष पहले घटी थी तो तब हम कह सकते हैं कि घटना सौ ख्रीष्टीय वर्ष पूर्व बीसी में घटी और दूसरी ओर यदि यीशु के जन्म के सौ वर्ष बाद घटना घटी है तो हम कह सकते हैं कि कोई घटना एक सौ ईस्वी सन में घटी है। यदि हम कह सकते हैं कि अलेक्जेंडर तीन सौ छब्बीस ईस्वी पूर्व बीसी में भारत में आक्रमण किया था अलेक्जेंडर ने, वह गुप्त वंश ने तीन सौ बीस ईस्वी सन में और पाँच सौ ईस्वी, पाँच सौ चालीस ईस्वी सन में तक भारत पर शासन किया था। इसका साधारण मतलब है कि अलेक्जेंडर को आक्रमण ईसु से 326 वर्ष पहले हुआ था। वह गुप्त वंश ने लगभग ईसु से 520 से 540 वर्ष बाद शासन किया था। यदि हम किसी तिथि के बारे में लगभग जोड़ते हैं तो इसका अर्थ यह है कि तिथि सही नहीं है या सटीक हो सकती है, लेकिन उससे बिल्कुल निकट है। यह एक समीपवर्ती तिथि है। यह था हमारा लेसन। अब हम करते हैं इसके संकलनात्मक कार्य। भाग है, सही उत्तर पर टिक का निशान लगाना है। यदि कोई घटना जीवित समय से एक हज़ार पचास वर्ष पूर्व घटित होती है तब हम इसको क्या कहेंगे? ईस्वी पूर्व कहेंगे। नंबर दो, घटनाओं को उनके क्रम कालक्रम में लिखने का विज्ञान क्या कहलाता है? कालक्रम विज्ञान कहलाता है। नंबर तीन, पूर्वजों के हस्तलिखित अभिलेख क्या कहलाते हैं? हस्तलेख कहलाते हैं। नंबर चार है, आर्यों द्वारा शासन किया गया प्रदेश था आर्यवर्त। अलिखित युग था, पूर्व इतिहास अलिखित युग था। आगे आता है ब भाग, निम्नलिखित के नाम लिखिए। विश्व का सबसे बृहत काव्य, ये हमारे पास रामायण और महाभारत दो काव्य हैं, इनमें से आप जो इच्छा चाहे आप लिख सकते हो। नंबर दो, चित्रलेखन की प्रणाली, इसका आएगा चित्रलिपि। नंबर तीन है विलुप्त भाषाओं को समझने की प्रक्रिया, ये बुक के अंदर नहीं है, ये नहीं करना आपको। नंबर चार है जैनियों की धार्मिक पुस्तक की भाषा प्राकृत भाषा थी। आगे आता है भाग स, अनेक मानव जाति समूहों में उनके नाम लिखिए जिन्होंने वर्तमान भारत के जीवन को बनाया था। तो ये मानव जातियाँ थी, चार प्रकार की थी, ये आप देखो। नंबर एक इंडो आर्य, यूनानी, तुर्की, होनस। आगे आता है रचनात्मक कार्य, भाग है, ये छोटे प्रश्न हैं, इनके उत्तर मैंने लिखे हुए भी हैं और सुन भी लो आप। ईस्वी सन व ईसा पूर्व या ईस्वी पूर्व क्या होते हैं? ईस्वी सन एसी व ईसा पूर्व बीसी होते हैं। प्रश्न नंबर दो, चित्रलिपि क्या होती है? उत्तर है चित्रों द्वारा लिखित लिपि चित्रलिपि कहलाती है।
प्रश्न नंबर तीन, अर्थशास्त्र किसने लिखा? अर्थशास्त्र कौटिल्य ने लिखा था। प्रश्न नंबर चार है, इतिहास के कुछ स्रोतों का नाम लिखिए। तो इतिहास के स्रोत क्या थे? सिक्के थे, शिलालेख थे, धार्मिक साहित्य थे। आगे आता है प्रश्न नंबर पाँच, कुछ साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत यानी लिखित सामग्री रामायण और महाभारत ये प्राचीन साहित्य थे। आगे आता है सहभाग, निम्नलिखित को परिभाषित कीजिए। पुरातात्विक साक्ष्य क्या होता है? पुरातात्विक साक्ष्य पूरा पूर्व इतिहास की जानकारी के स्रोत होते हैं, जिनके द्वारा हमें पुरानी जानकारियाँ प्राप्त होती है। नंबर दो, हस्तलेख। हाथों द्वारा अक्षर पत्थर शिलालेख पर खोदना, यानी हाथों द्वारा कोई भी अक्षर हो वो पत्थर, पत्थरों के शिलालेखों पर खोदना हस्तलेख कहलाता था। नंबर तीन आता है लेख। लेख क्या होता है? इतिहासकारों द्वारा लिखे गए लेख लेख कहलाते थे, जैसे रामायण था, महाभारत था, ऋग्वेद था, गीता थी ये। आगे आता है भाग द, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है खालिस्तान चट्टानों पर खुदे होते थे, हस्तलेख, अभिलेख। अभिलेख लिखेंगे, ठीक है ना, इसको अभिलेख कहा जाएगा। अभिलेख थे, राजा महाराजाओं के जो अभिलेख थे वे चट्टानों पर खुदे होते थे। नंबर दो, खालिस्तान भारतीय प्राचीन भाषा है, तो पाली भारतीय प्राचीन भाषा है। नंबर तीन आगे आता है, प्रथम मनुष्य प्रथम खालिस्तान था, भोज उत्पादक था, भोज उत्पादक था, जो मिलता उसी को वही खा लेता था। प्रश्न आगे आता चौथा, जैन साहित्य अधिकांश खालिस्तान में लिखा हुआ है, ये प्राकृत भाषा में लिखा हुआ है। तो ये थे हमारे आज इस लेसन के क्वेश्चन। अब इसका रह गया ब भाग, लॉन्ग क्वेश्चन है, इसकी आपको पीडीएफ या यूट्यूब पे वीडियो डाल देंगे जो आप कर लेना। ये आप बुक के अंदर करना है, जो इसके छोटे प्रश्न है भाग संक्षिप्त में उत्तर दीजिए, ये आपको नोटबुक पे लिखना है और याद करने हैं। धन्यवाद।